नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। ऑसम collectives में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर उपस्थित हैं एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं 1 मई से 7 मई तक इस सप्ताह कैसा रहने वाला है 12 राशियों का। आइए जानते हैं 12 राशियों का साप्ताहिक राशिफल। दोस्तों, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें ताकि इसी प्रकार की रोचक जानकारियां आपको समय से मिलती रहें। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, नया सप्ताह शुरू हो रहा है। ये हफ्ता बहुत खास है। ये सप्ताह किन राशि वालों के लिए खास रहेगा, साथ ही आइए जानते हैं हर राशि के लिए एक खास बात जिसे उसे उन व्यक्ति को इस सप्ताह ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। इस सप्ताह मेष राशि वालों को अपनी सेहत का खास ख्याल रखना होगा। सेहत का भरपूर ख्याल रखने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ करें। इस सप्ताह किसी रिश्तेदार के लिए के द्वारा कोई मांगलिक आयोजन आपके परिवार के ध्यान का मुख्य केंद्र होगा। कोई अचानक मिली खुशखबरी से आप खुश भी हो सकते हैं। ऐसे में आपको शुरुआत से ही इस सप्ताह झूठे और मक्कार लोगों की संगति से दूर रहने की सलाह दी जाती है। वहीं दोस्तों, आपको ज़्यादा सोचने से बचना होगा क्योंकि ज़्यादा सोचना आपकी सेहत को बिगाड़ सकता है। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। इस सप्ताह आपको मानसिक शांति मिल सकती है जिसका आपको एहसास भी होगा। कोई भी आर्थिक समस्या आ सकती है आपको इस सप्ताह के दौरान आप अपने माता-पिता के कोई भी बात बता सकते हैं जिसका आपके लिए जानना जरूरी होगा। वो छात्र जो लगातार मेहनत करते आए हैं उन्हें इस सप्ताह अपने स्कूल या कॉलेज में स्कॉलरशिप से सम्मानित किया जा सकता है। इससे आपके मान सम्मान में भी बढ़ोतरी होगी, साथ ही आपके परिवार को आपकी मेहनत देख गर्व की अनुभूति हो सकती है। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। इस सप्ताह आपके जीवन में कुछ बदलाव आ सकते हैं जिससे आप महसूस करेंगे। ऐसे में अपने धन को सही जगह पर निवेश करें और कोई भी फैसला जल्दबाजी में न लें। धैर्य का परिचय दें, सही जगह अपना धन निवेश करें जिससे कि आपको लाभ होगा और हानि नहीं। ये सप्ताह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है क्योंकि आपको ये समझना होगा कि दूसरे आपके साथ खड़े हैं, न कि आप उनकी वजह से मुसीबत में फंसे हैं। क्योंकि इस दौरान आपको आपके क्षेत्र में आगे बढ़ने के कई मौके मिलने के योग बन रहे हैं।
दोस्तों, अब बात करते हैं कर्क राशि की। ये सप्ताह आपको मानसिक तनाव से बचाएगा। गलत काम को करने से बचें और गलत जगह निवेश करने से बचें। इस सप्ताह के दौरान कैरियर के लिहाज से ये सप्ताह अच्छा रहने वाला है। इस सप्ताह नए दोस्त बनने में मददगार साबित होगा। इसके साथ ही यदि घर के कोई सदस्य विवाह योग्य हैं तो इस सप्ताह उनका विवाह तय हो सकता है। घर का वातावरण अनुकूल होगा। बेकार की यात्रा करने से बचें, जिससे आपको कोई लाभ नहीं होगा। दोस्तों, अगली राशि है सिंह राशि। आइए जानते हैं क्या कुछ होने वाला है सिंह राशि वालों के साथ। इस सप्ताह घर परिवार का सम्मान बना रहेगा। आर्थिक तंगी उन्नति उत्पन्न हो सकती है। आपके जीवन में जो लोग नौकरी पेशा हैं उनके लिए ये सप्ताह बहुत ही लाभकारी होगा और महत्वपूर्ण रहेगा। अपना लक्ष्य निर्धारित करें। इस बार घर के बड़े आपकी मदद कर सकते हैं। इस बार कोई भी कार्य करने में अपनी सेहत का इस बार आपको बहुत ख्याल रखना चाहिए। आप एकदम से बीमार हो सकते हैं इस बार। अब बात करते हैं कन्या राशि वालों की। इस सप्ताह आपका आत्मविश्वास बहुत ही बढ़ा रहेगा। पारिवारिक जीवन में खुशी रहेगी। आपको अपने कैरियर में किस्मत और भाग्य दोनों का साथ मिलेगा। इस बार इस बार आप इंटरनेट का इस्तेमाल करके बहुत चीज़ों को सीख सकते हैं। आपके ज्ञान की वृद्धि हो सकती है। कुल मिलाकर ये सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, जो कि आपको बहुत कुछ अच्छा और नया देकर जाएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं तुला राशि की। इस सप्ताह आपको किसी भी जगह निवेश करने से बचना होगा, जो कि आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। आपको इस सप्ताह अपने खाने पीने का भी खास ख्याल रखना चाहिए। अपने स्वास्थ्य को बदलना होगा, अपने स्वभाव को बदलना होगा। आपको इस बार आपकी चंद्र राशि में शनि पांचवें भाव में मौजूद हैं, इसलिए संभव है कि आपका कोई जानने वाला या करीबी व्यक्ति कोई बड़ी योजनाओं और विचारों के जरिए आपका ध्यान आकर्षित कर सकता है। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। इस सप्ताह आपके घर में किसी को मानसिक तनाव से मुक्ति मिल सकती है। आर्थिक राशिफल के अनुसार आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। कामकाज में थोड़ी मुश्किल आ सकती है, जो कि सामान्य रहेगा। सफलता अर्जित करने में भी आप कामयाब रहेंगे। इस बार अपने लक्ष्य के प्रति सजग रहेंगे इस सप्ताह के दौरान, जिसके बाद आप अपने पूर्व के सभी अधूरे पड़े कार्यों को भी सफलता के साथ पूरा करते दिखाई देंगे। अब बात करते हैं धनु राशि की। इस सप्ताह आप अपने बेहतर स्वास्थ्य के लिए व्यायाम को प्राथमिकता देंगे। निवेश करने से बचें इस बार।
कोई भी काम करने से पहले आपको सोचना समझना होगा या कोई फैसला सोच समझ कर ही लें। आपको दूसरों के सामने अपमानित होना पड़ सकता है। इस दौरान अपने घर वालों के साथ बैठकर बातचीत जरूर करें, जिससे आपको लाभ होगा। इस सप्ताह घर परिवार में बच्चे आपके सामने ही किसी तीसरे या बाहरी सदस्य को अपमानित करते या उनके साथ अमर्यादित व्यवहार करते दिखाई देंगे, इस बात का ध्यान रखें। अगली राशि है मकर राशि। ये सप्ताह आपके लिए काफ़ी अच्छा रह सकता है। अच्छे स्वास्थ्य का आनंद लेंगे। आप कोई भी गैरकानूनी निवेश न करें। आप इस बार आपकी बौद्धिक क्षमता बढ़ सकती है। आपकी चंद्र राशि में हानिकारक ग्रह राहु चौथे भाव में मौजूद है और इसके फलस्वरूप इस राशि के कारोबार कारोबारी इस सप्ताह निवेश करने के बारे में सोचते रहेंगे। जल्दबाजी में आकर कोई भी फैसला न लें, जिससे आपको हानि हो सकती है। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों को अपने स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखने की ज़रूरत है, लेकिन आपके मानसिक तनाव में वृद्धि भी हो सकती है। ये सप्ताह आप विदेश जाकर पढ़ाई कर सकते हैं, जो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। सफलता मिल सकती है। आपको इस दौरान अच्छे नतीजे आने की संभावना है। इस बार आपको आर्थिक जीवन भी बहुत अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों के लिए स्वास्थ्य संबंधित कष्टों का सामना करना पड़ सकता है। इस बार सब इस सप्ताह आप स्वयं को थोड़ा सुस्त महसूस कर सकते हैं या फिर फिर विक्टिम कॉम्प्लेक्स का शिकार हो सकते हैं। लेकिन बावजूद इसके आप अपने द्वारा किए गए हर एक काम के लिए प्रशंसा पाने के लिए आतुर भी नजर आएंगे। हालांकि इसके लिए आपको खुद को अपने लक्ष्य की ओर ही केंद्रित करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, ये थी मई माह के पहले सप्ताह का राशिफल। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी आज की जानकारी? अगर आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे।